नमस्कार दोस्तों, मैं ANGARA LAL। अभी कॉपीराइट स्ट्राइक जो मारा था और उसके और गोरखपुरिया भाभी के बीच की जो बातचीत आप लोगों ने सुना वो फेक है, वो गलत है, वो फर्जी है, ऐसा गोरखपुरिया भाभी ने अपने video में पोस्ट किया। लोगों ने सुना भी और बहुत से लोग कहे कि वो गलत है। तो अब तो जांच के बाद पता चलेगा कि वो सही है या गलत है, वो तो हम भी पुष्टि नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो ऑडियो मिला है उस ऑडियो को हमने पोस्ट किया अपने चैनल के माध्यम से, और हो सकता है गोरखपुरिया भाभी सही भी हो। तो अब तो जांच का विषय है और उस पर अब जांच होगी, प्रशासन के द्वारा कार्रवाई होगी। आखिर में यह ऑडियो सही है, अगर सही है तो फिर गोरखपुरिया भाभी को सजा मिलेगी, अगर गलत है तो फिर जो फेक वायरल किया उसके ऊपर कार्रवाई होगी। तो खैर वो तो जांच का विषय है, अब जांच होने के बाद पता चलेगा। और इस मैटर को लेकर के चंदा भाभी ने एफआईआर कर दिया है, तो अब जांच के बाद ही सब कुछ पता चलेगा। अब उधर से क्या रिप्लाई होता है ये देखिए। और मेरे चैनल video पोस्ट करने के बाद लोगों का ये कहना था कि यह जो है गोरखपुरिया भाभी को फंसाया जा रहा है। नहीं, ये किसी को कुछ फंसाया नहीं जा रहा है, लेकिन जरा थोड़ा आप सोचिए। एक ये भी है कि लोग अपशब्दों का प्रयोग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं। चंदा भाभी भी बहुत अपशब्दों का प्रयोग कर रही हैं। मैं भी देख रहा हूं video, आप लोग भी देख रहे हैं कि चंदा भाभी भी बहुत अपशब्दों का प्रयोग कर रही हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन सवाल रहा ये कि कुछ लोग इसमें चालाकी कर जा रहे हैं और कुछ लोग चालाकी नहीं दिखा पा रहे हैं। अभी गोरखपुरिया भाभी भी लाइव में आके इतना अपशब्दों का प्रयोग की, जो जो सुना वो उन्होंने बताया कि इन्होंने इतना अपशब्द का प्रयोग किए हैं कि फिर पूछिए मत, और वो video अपलोड नहीं की अपशब्दों का प्रयोग करके। और चंदा भाभी भी ने अपशब्दों का प्रयोग किया, ये भी अपशब्द प्रयोग करके video अपलोड कर दी। लेकिन जरा आप लोग विचार करिए कि अगर किसी के चैनल पर अगर बीस हज़ार, चालीस हज़ार, तीस हज़ार रुपया महीने इनकम हो रही है, अपना वो रोजी रोटी चला रहे हैं, और उनके चैनल पर कोई फर्जी स्ट्राइक दे करके उनके चैनल को बंद कर देगा एक महीने के लिए, तो फिर उसके ऊपर क्या बीतेगी। और ऊपर से कोई उन्हें टारगेट करेगा तो उनके ऊपर क्या बीतेगी। फिर वो, वो गाली देंगे, झगड़ा करेंगे, बहुत कुछ कर सकते हैं। तो वो जाहिर सी बात करेंगे ही। लेकिन वो जो स्ट्राइक मारे वो क्यों मारे, क्या उनका क-, दिक्कत था, वो भी तो सामने कर रहे हैं। और बहुत आप video में देखे होंगे कि सामने सामने वो लोग video में पोस्ट करते हैं, video में कहते हैं कि हाँ ये है वो है ये हो, और बाद में फिर वही कहते हैं कि हमने किया ही नहीं। बताइए कितना झूठ, ये क्या चल रहा है इस समाज में।
जिन्होंने भारत के संविधान को बनाया, उनकी देखिए मूर्ति को तोड़ दिया गया, मूड़ी तोड़ कर क्षतिग्रस्त कर दिया गया, अराजक तत्वों ने उनकी प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया। ये क्या चल रहा है? जिन्होंने भारत के संविधान में हमें बोलने की आजादी दी, उनके प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया। और पूरे गांव के लोग देखिए यहाँ पे इकट्ठा हैं, प्रशासन भी यहाँ पे मौके पे पहुंची हुई है और हम इस सच्चाई को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। यहाँ पे भी प्रशासन के द्वारा जो है हमारे पत्रकार बंधु पर कुछ गलत तरीके से अभद्रता की गई और फिर उनका मुंह तोड़ जवाब भी दिया गया। आप लोग देखे होंगे हमारे video में, यहाँ पे रिपोर्टिंग कर रहे थे और प्रशासन ने मना कर रही थी कि आप मत दिखाइए, ये क्यों ना दिखाएं सच्चाई को। और ठीक इसी तरह से अभी देखिए ये महिलाएं सब इकट्ठा हैं गांव के, सभी लोग रो रही हैं कि नहीं अब क्या समय आ गया कि प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया जा रहा है। अभी आप देखिए यहाँ पे क्या मैं दिखाऊं आपको, अभी दूसरे video में आपको मैं दिखाता, रुके मैं दिखा ही देता हूं, आप लोग को विश्वास नहीं होगा कि जिन्होंने भारत के संविधान को बनाया उनके साथ किस तरह से जो है क्या-क्या किया जा रहा है, बताइए। इस तरह से अभी video किधर गया, वो इसी में है video. तो मतलब ऐसा लोग, ये तो वही वाला video है, मतलब ये समझिए कि ऐसा लोग कर रहे हैं कि प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दे रहे हैं, जिन्होंने भारत के संविधान को बनाया उनकी प्रतिमा को तोड़ दे रहे हैं लोग। और जब पत्रकार बंधु जा रहे हैं इस खबर को दिखाने के लिए, सच्चाई दिखाने के लिए, तो वहां पे प्रशासन रोक रही है कि इस video को मत दिखाइए, इस खबर को मत चलाइए। क्यों भाई, सच्चाई को दिखाने में क्या दिक्कत है, कोई डर है, क्या परेशानी है? तो यहाँ पे भी वही मामला था और फिर वो तो मामला सुलझ गया। और इसी की तरह का एक और मामला चल रहा है, ये देखिए निरहुआ जी ने खुद रिपोर्ट, हमारे पत्रकार बंधु खुद जो है न्यूज कवरेज कर रहे थे और उसमें खुद इन्होंने बयान दिया, ऐसा बयान दिया कि पूरे भारत में जो है उस बयान की चर्चा हो रही है। और जब वायरल video हो गई तो निरहुआ जी ने सीधा उन्होंने, अ, जांच का आदेश दिया, एफआईआर का आदेश दिया और वो भी कहने लगे कि यह video जो है फेक है। जब तमाम पत्रकार बंधु जाके इस खबर को उठाए और सच्चाई को निचोड़ने लगे कि ये ओरिजिनल है कि, अ, फेक है, तो जिन्होंने यह खबर प्रस्तुत किया था वो पूरी video सामने लेकर आए और दिखाई कि देखिए यह सही है। तब जाके लोगों के समझ अभी भी इस पे टिप्पणियां चल रही हैं, क्या होता है अब देखिए आगे। और उसी तरह से गोरखपुरिया भाभी के भी मैटर में चल रहा है, उन्होंने स्ट्राइक बातचीत करके किसी से मरवाया और स्ट्राइक चंदा भाभी के चैनल पर लगा, उनका चैनल टर्मिनेट हुआ और आज चैनल उनका डीमोनेटाइज हुआ। इसके बाद जो है किसी बात को लेकर अनबन हुई उनके और स्ट्राइक मारने वाले के बीच में, और उन्होंने जो है जब वो सारा कुछ शेयर कर दिया तो अब वहाँ से भी यही सवाल आ रहा है कि ये ऑडियो फेक है, स्क्रीनशॉट फेक है और ये हमें गलत तरीके से हमारे को रोका जा रहा है, हमें परेशान किया जा रहा है। लो, जो परेशान किया सबको उनको जो है उल्टा कोई परेशान करेगा। और इस तरह से आज के डेट में यूट्यूब चैनल पर इस तरह से हो गया है, इस तरह से लोग एक दूसरे को प्रताड़ित कर रहे हैं कि लोग एक दूसरे का नाम लेना नहीं चाहते हैं। हम भी नाम लेना नहीं चाहते हैं, लेकिन जो और ब्लॉगर हैं video बना रहे हैं, मैं उन्हें चेतना देना, उन्हें चेतावनी देना चाहता हूं कि मत नाम लीजिए, मत किसी का video बनाइए, खुद का टैलेंट दिखाइए, खुद video बनाइए। मेरा बस video बनाने का ये पर्पज है कि जो और लोग दौड़ते हैं भागते हैं पीछे पीछे बड़े क्रिएटरों के, नहीं थोड़ा सा मेरे video में बना दीजिए, मत जाइए। और बहुत ऐसे क्रिएटर हैं जो उनका video उठा के डाल देते हैं, उनके video पर कट रहते हैं, रिएक्शन देते हैं, तो मत करिए, ये लोग आपको चलने नहीं देंगे। और आपका ओरिजिनल video रहेगा तो आप लड़ सकते हैं चाहे जैसे भी। तो ये थी थोड़ी सी जानकारी, मैं सोचा कि थोड़ा आपको बता दूं कि आज के समय में क्या हो गया है। एक तरफ निरहुआ जी ने साफ-साफ बयान दिया और बाद में वो भी मुकर रहे हैं कि ये फेक video है। दूसरी तरफ आ, भारत के संविधान को जिसने बनाया उनके प्रतिमा को क्षतिग्रस्त कर दिया, वहां पे न्यूज रिपोर्टर जाके कवरेज कर रहे हैं, न्यूज दिखा रहे हैं, तो वहां पे प्रशासन रोक रही है कि इस खबर को मत दिखाइए, पब्लिक के बीच में सच्चाई मत लाइए। और तीसरी तरफ इधर देख रहा हूं कि चंदा भाभी के चैनल पर और तमाम लोगों के चैनल पर स्ट्राइक दिया जा रहा है और स्ट्राइक मारने वाला जब पकड़ा जा रहा है, वो मिल जा रहा है उसका ऑडियो कि कौन मारा है, तो वो भी जो है फेक बता करके उन्हें रोका जा रहा है कि अब कोई कहेगा तो हम स्ट्राइक मारेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, तमाम तरह से धमकियां हैं। चलिए ठीक है, हमारा तो काम है सच्चाई दिखाना और सच्चाई दिखाते रहेंगे और सत्य की हमेशा जीत होती है, जैसा कि बाद में इसमें भी, उसमें भी, उसमें भी और इसमें भी होगा। तो दोस्तों बस इस video में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।